नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17 जून से 30 जून तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, आप खुश हो जाओ। जी हाँ दोस्तों, आज से लेकर अगले दो सप्ताह के अंदर में आप सभी के जीवन काल में भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली समय लेकर आ रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि यह समय के अंतराल में आप सभी के जीवन काल में जीवन की वह सबसे बड़ी खुशखबरियाँ शनिदेव लेकर आ रहे हैं, जिन्हें दोस्तों सुनकर आपके शरीर के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह समय आपके परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा, क्योंकि दोस्तों काफ़ी वर्षों के बाद आपके सोचे सपने सच होने वाले हैं। आप पिछले दिनों में जो भी अपने मन में अपने परिवार में जो सोचे थे वह दोस्तों अब शनिदेव की कृपा से पूरे होने वाले हैं। लेकिन दोस्तों आप सभी को बता दें कि दोस्तों यह समय कोई भी कितना आपसे जिद करे, कोई भी आपसे कितना भी कहे कि दोस्तों इन राज को बता दें, लेकिन दोस्तों यह राज को उन्हें भूल कर भी ना बताएं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों कुछ ऐसे ही व्यक्ति आपके जीवन काल पर पिछले समय में आए हैं जिन्होंने आपके साथ रहकर आपके साथ इतना बड़ा आपको धोखा दिया है, आपके जीवन में इतना बड़ा छल कपट किया है जो कि दोस्तों आप ही जानते हैं। और दोस्तों इसी प्रकार आने वाले इन दिनों के अंदर भी आप सभी के जीवन काल में कुछ ऐसी ही धोखेबाजी से मुलाकात होने वाले हैं जिनसे आपको सावधान भी रहना बहुत ही जरूरी है। जी हाँ दोस्तों, इसलिए दोस्तों आज की यह वीडियो को आप शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आपके जीवन काल से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में बात करेंगे कि इसमें भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से और ग्रहों ने जो बदली है चाल, इन सभी के अनुसार आपके जीवन काल में आपको कौन-कौन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन-कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे, आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, आपके प्रत्येक क्षेत्र में कौन से बड़े बदलाव होने वाले हैं, कौन-कौन सी बड़ी खुशखबरियां आपको यह समय मिलने वाले हैं। उससे पहले दोस्तों जो भी भगवान शनिदेव के सच्चे भक्त हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, एक लाइक अभी जरूर करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से श्रद्धा भाव से जय शनिदेव जरूर लिखें, ताकि शनिदेव का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। बात करते हैं श्री कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से। दोस्तों कृष्ण जी कहते हैं कि अगर कोई तुम्हें दुखी करे तो बुरा मत मानना, अगर कोई तुम्हें दुखी करे तो बुरा मत मानना। लोग उसी पेड़ पर पत्थर मारते हैं जिस पर ज़्यादा मीठे फल होते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आपको अपनी मेहनत और कार्यकुशलता द्वारा उम्मीद के अनुरूप लाभ हासिल होंगे। व्यस्तता के बावजूद आप अपने परिवार व संबंधियों के लिए समय निकाल लेंगे। अपनी योजना को क्रियान्वित करने का उत्तम समय है। परिस्थितियां अनुकूल होती जाएगी। सामाजिक अथवा राजनीतिक गतिविधियों में उपस्थित होने का मौका मिलेगा। ध्यान रखें कि अपना वर्चस्व मान सम्मान बनाने का यह उत्तम समय है।
आध्यात्म तथा अध्ययन संबंधित कार्यों में मन लगेगा और मानसिक सुकून भी मिलेगी। खासतौर पर महिलाओं के लिए दिन अच्छे नतीजे वाला है। वो अपनी हिम्मत और साहस पर परिचय देंगे और सफलता भी हासिल करेगी। परिवार के किसी महत्वपूर्ण विषय पर आपकी सलाह को अधिक महत्व दिया जाएगा, जिससे आपका आत्मविश्वास भी बढ़ेगा। जीवन के प्रति आपका सकारात्मक रवैया आपको हर परिस्थिति में खुश रहने का तरीका बताएगा। आपका रहन सहन तथा बोलचाल का तरीका लोगों को आपकी तरफ आकर्षित रखेगा। घर में कोई शुभ मांगलिक कार्य संपन्न होने जैसी योजना बनेगी। दोस्तों, कोई रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसा आपस मिलना संभव है, इसलिए इन गतिविधियों पर फोकस रखें। नई जानकारी और समाचारों को जानने में समय व्यतीत करें। कोई भी दिक्कत आने पर आप किसी भी तरह अपना काम निकलवाने में सफल रहेंगे। आज का दिन पारिवारिक और आर्थिक दोनों में दृष्टि से अनुकूल है। अपने रुचिपूर्ण रचनात्मक कार्य में भी समय व्यतीत करने से सुकून मिलेगा। कठिन से कठिन काम भी आप अपने दृढ़ निश्चय से पूरे करने की क्षमता रखेंगे। दोस्तों, इस समय आपका उत्तम गृह स्थितियां बनी हुई है। विपरीत परिस्थितियों में भी आप समस्या का हल निकालने में समक्ष रहेंगे। आय के साधनों में वृद्धि होगी। किसी नजदीकी संबंधी के यहाँ धार्मिक आयोजन में जाने का निमंत्रण भी मिलेगा। दोस्तों, आप इस दिन सावधान रहें। दूसरों को सलाह देने की अपेक्षा अपने स्वभाव में बदलाव लाना ज़्यादा जरूरी है। ध्यान रखें कि अति आत्मविश्वास होना भी आपकी परेशानी का कारण बन सकता है। किसी भी कार्य को सहज व शांतिपूर्ण तरीके से करने की कोशिश करें, आप अवश्य सफल होंगे। मानसिक सुकून बनाए रखने के लिए कुछ समय धार्मिक व आध्यात्मिक गतिविधियों के लिए भी जरूर निकालें। आपकी किसी व्यक्तिगत बात को लेकर परिवार में कोई तनाव हो सकता है। बेहतर होगा कि अपने स्वभाव के प्रति आत्मचिंतन अवश्य करें। दोस्तों, घर की कोई वस्तु की खरीदारी की योजना बन रही है तो पहले उसकी क्वालिटी पर ब्रांड की जानकारी हासिल करें। इसमें विद्यार्थियों और युवाओं को अपनी पढ़ाई और करियर के प्रति ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत है। ध्यान रखें कि कोई आपका नज़दीकी ही आपके साथ विश्वासघात कर सकता है। अपनी कार्य प्रणाली और योजनाओं को किसी के समक्ष भी चर्चा न करें। बच्चे की पढ़ाई को लेकर चिंता रह सकती है। इसमें किसी भी महत्वपूर्ण कार्य को करने से आलस या सोच विचार न करें, इससे आपकी कार्य क्षमता प्रभावित होगी। दोस्तों, गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल बनी हुई है। सिर्फ सही समय पर सही निर्णय लेने की जरूरत है। रुकी हुई व्यवसाय गतिविधियों में गति आएगी। कमीशन संबंधी व्यवसाय में मुनाफादायक स्थिति रहेगी। दोस्तों, समय बहुत ही अनुकूल है। आपके काम सुचारू रूप से संपन्न होते जाएंगे। प्रतिस्पर्धा संबंधी कार्य को करने में आपकी रुचि बढ़ेगी तथा आपको सफलता भी मिलेगी। सरकारी सेवारत लोगों को पब्लिक डीलिंग करते समय विशेष ध्यान रखना है। युवा वर्ग को अपने करियर से संबंधित कोई शुभ समाचार मिलेगा। कुछ नए अनुबंध मिलेंगे तथा आपकी छवि और प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी। ध्यान रखिए कि कार्यस्थल पर लापरवाही का बड़ा खामियाजा भी भुगतना पड़ सकता है। व्यवसाय में इस समय नए प्रस्ताव मिलेंगे तथा मेहनत के उचित परिणाम सामने आएंगे। पार्टनरशिप संबंधी व्यवसाय में थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है। छोटी सी गलतफहमी की वजह से संबंध खराब हो सकते हैं। दोस्तों, इस समय कुछ नए ऑर्डर मिलने की संभावना है। कार्यस्थल पर चल रही किसी भी गतिविधि को नजरअंदाज ना करें। अपनी योजना को गुप्त ही रखें।
दोस्तों, वैवाहिक संबंध मधुर रहेंगे, परंतु पारिवारिक गतिविधियों में अपने व्यवहार को सकारात्मक बनाकर रखें। पति पत्नी के बीच उचित सामंजस्य बना रहेगा। प्रेम संबंध को विवाह में परिणत करने के लिए कुछ रुकावटें आ सकती है। पति पत्नी के आपसी संबंध मधुर रहेंगे। दोस्तों के साथ मेल मिलाप प्रसन्नता देगा। अपने व्यस्तम समय में से कुछ समय परिवार के लिए भी निकालना जरूरी है। लव पार्टनर को कोई उपहार अवश्य दें। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो स्वास्थ्य अत्यधिक काम की वजह से कभी-कभी थकान और कमजोरी महसूस करेंगे। उचित आराम भी लें तथा कुछ समय प्रकृति के साथ भी व्यतीत करें। स्वास्थ्य ठीक रहेगा। कब्ज और गैस जैसी स्थिति न बनने दें। जोड़ों व घुटनों के दर्द की समस्या बढ़ सकती है। नियमित व्यायाम करें, उचित इलाज भी अवश्य लें। वर्तमान वातावरण की वजह से लापरवाही करना उचित नहीं है। खान पान व दिनचर्या को व्यवस्थित ही बनाकर रखना जरूरी है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, शनिवार के दिन किसी भी चीज़ के बुरे फल को दूर करने के लिए काली चीज़ों जैसे उड़द की दाल, काला कपड़ा, काले तिल और काले चने को किसी गरीब को दान करने से शनिदेव की कृपा बनी रहती है। शनिवार के दिन काले कुत्तों को सरसों तेल लगी हुई रोटी देने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं। इससे शनि ग्रह दोष खत्म होते हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग नीला है और भाग्यशाली अंक तीन है। दोस्तों, भगवान शनिदेव का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।